स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी रीडर में पाठ बारह वृक्ष लगाओ स्टार्ट करेंगे, जो आपकी बुक में पेज नंबर सिक्सटी थ्री पर दिया गया है। तो सबसे पहले हम कविता का महत्व देखते हैं। इस कविता में क्या बताया गया है, इसका परिचय देखते हैं। प्रस्तुत कविता वृक्षों के महत्व को दर्शाती है। इसमें बताया गया है कि वृक्ष हमारे लिए कितने उपयोगी हैं। ये हमारे जीवन का एक अहम हिस्सा है। अब इस कविता को हम रीड करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे। घास पत्ते पेड़ पौधे जीवन के आधार, मत मारो मत उजाड़ो मत करो संहार, वृक्ष लगाओ वृक्ष लगाओ करो वृक्षों से प्यार। इसका मतलब क्या हुआ कि घास पत्ते पेड़ पौधे सब क्या है, हमारे जीवन के अहम मूल है, हमारे जीवन के आधार है। मतलब कि वृक्ष कह रहे हैं कि मत मारो मुझको, मत उजाड़ो, मत करो संहार, मतलब कि मुझे उखाड़ उखाड़ कर मत फेंको। वृक्ष लगाओ वृक्ष लगाओ करो वृक्षों से प्यार। और कह रहा तुम लोग मुझको मत उखाड़ो मत उठाओ मुझे, खूब वृक्ष लगाओ जिससे कि तुमको वृक्षों से प्यार होए। वर्षा जल है हमको देते, गंद गंदगी को ये हर लेते, धूल धुआँ खाकर भी शुद्ध हवा हम सबको देते। मतलब क्या हुआ इसका, वर्षा जल है हमको देते, मतलब कि पेड़ पौधों से हमको क्या मिलता है, वर्षा मिलती है, जल मिलता है, और ये गंद गंदगी को भी हर लेते हैं, जो गंदगी होती है उनको भी ये अपने अंदर सोख लेते हैं। धूल धुआँ खाकर भी शुद्ध हवा हम सबको देते, और मतलब कि जो धूल धुआँ उड़ती है वह भी सब उठा करके फिर भी हमको ये शुद्ध हवा देते हैं। जकड़े रखते भूमि को ये उड़ने दे ना बहने दे, भरा पूरा परिवार इनका यहाँ अकेला किसी को ना रहने दे। मतलब कि भूमि को ये जकड़े रहते हैं। आपने जड़ों को देखा है कैसे जकड़े रहती है भूमि को, उड़ने ना दे बहने दे, मिट्टी को भी नहीं बहने देती। भरा पूरा परिवार इनका जहाँ, मतलब कि पेड़ पौधे कितने सारे पेड़ पौधे आसपास उगे आते हैं, उनके सहारे से एक पेड़ लगाओ तो और छोटे छोटे पेड़ भी उनके सहारे से उगे आते हैं, अकेला किसी को नहीं रहने देते ये। इनके बिना कुछ नहीं कैसे जी पाएँगे हम, मिटाकर पेड़ पौधों को खुद को ही मिटाएँगे हम। मतलब कि पेड़ पौधों के बिना हमारा जीवन संभव ही नहीं है। अगर पेड़ पौधों को नष्ट कर देंगे तो क्या हम जी पाएँगे? इसलिए पेड़ पौधों को नष्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये हमको एक जीवन का आधार मनाते हैं। हमारे जीवन का आधार कौन है? पेड़ पौधे, क्योंकि इनके बिना हमारा जीवन संभव नहीं है।